नमस्ते दोस्तों, प्रेश्टूत है मुन्शी प्रेमचंद के प्रेणादा कहानियों में से एक कहानी जिसका शिशक है जियोती विद्वा हो जाने के बाद बूटी का स्वभाव बहुत कटू हो गया था जब बहुत जी जलता तो अपने मृत पती को कोशती आप तो सिधार गए, मेरे लिए यह सारा जंजाल छोड़ गए जब इतनी जल्दी जाना था तो ब्याह न जाने किसले किया घर में भूनी भांग नहीं चले थे ब्याह करने वह चाहती तो दूसरी सगाई कर लेती अहिरों में इसका रिवाज है देखने सुनने में भी बुड़ी न थी दोदो आदमी तयार भी थे लेकिन बुटी पती वरता का लाने के मोह को न छोड़ सकी और यह सारा क्रोध उतरता था बड़े लड़के मोहन पर जो अब 16 साल का था सोहन अभी छोटा था और मैंना लड़की थी यह दोनों अभी किसी लायक न थे अगर यह तीनों न होते तो बुटी को क्यों इतना कस्ट होता जिसका थोड़ा सा काम कर देती वही रोटी कपरा दे देता जब चाहती किसी के सिर बैट जाती अब अगर वह कहीं बैट जाए तो लोग यही कहेंगे कि तीन तीन बच्चों के होते इसे यह क्या सुझ गई मोहन भर सक उसका भार हलका करने की चेश्टा करता गायों भैसों की सानी पानी दुहना मतना यह सब कर लेता लेकिन बुटी का मुँ सीधाना होता था वह रोज एक न एक हुचर निकालती रहती और मोहन ने भी उसकी घुर्कियों की परवा करना छोड़ दिया था पती उसके सिर्ख ग्रिहस्ती का या भार पटक कर क्यों चला गया यही उसकी गिला था बेचारी का सर नास ही कर दिया ना खाने को सुख मिला ना पहनने ओढ़ने का ना और किसी बात का इस घर में क्या आई मानों भटी में पड़ गई उसकी वैधवे साधना और और अत्रिप्त भोग लालसा में सदेव द्वन सा मचा रहता था और उसकी जलन में उसके हिदय की सारी मृदता चल कर भस्मो गई थी पती के पीछे और कुछ नहीं तो बूटी के पास चार पात सो के गहने थे लेकिन एके करके सब उसके हाथ से निकल गए उसी मुहले में उसकी बिरादरी में कितनी ही औरते थी जो उससे जेठी होने पर भी गहने जहमका कर आखों में काजल लगा कर माम में सिंदूर की मोटी सी रेखा डाल कर मानों उसे जलाया करती थी इसलिए जब उन में से कोई विधवा हो जाती तो बूटी को खुशी होती और ये सारी जलनवर लड़कों पर निकालती विशेश कर मोहन पर वा शायद सारे संसार की को अपने ही रूप में देखना चाहती थी गुसे में उसे विशेश आनंद मिलता था उसकी वन्चित लालसा और जलन पाकर ओस चाट लेने में ही सुन्तिस्टी मिलती थी फिर यह गैसे संबव था कि वह मोहन के विशेश में कुछ सुने और पेट में डाले जो ही मोहन संध्या समय दूद बेच कर घर आया बूटी ने कहा देखती हूँ तू अब सार्ड बनने पर उतारू हो गया मोहन ने प्रश्ण के भाव से देखा कैसा सार्ड बात क्या है तू रुपिया से छिपचिप कर नहीं हसता बोलता उस पर कहता है कैसा सार्ड तुझे लाज नहीं आती घर में पैसे पैसे की तंगी है और वहां उसके लिए पान लाए जाते हैं कपरे रंग आए जाते है मोहन ने विद्रो का भाव धारन किया अगर उसने मुझसे चार पैसे के पान मांगे तो क्या करता कहता कि पैसे दे तो लाओंगा अपनी धोती रंगाने को दी उसे रंगाई मांगता मुहले में एक तो ही वरा धन्ना सेठ है और किसी से उसने क्यों न कहा या वाज आने मैं क्या बताओ तुझे अब छैला बनने की सूज़ती है घर में भी कभी एक पैसे का पान लाया यहाँ पान किसके लिए लाता क्या तेरे लिए घर में सब मर गए मैंने जानता था तुम पान खाती हो संसार में एक रुपिया ही पान खाने लोग है शौक सिंगार की भी तो उमर होती है बूटी जल उठी उसे बुढ़िया कह देना उसकी सारी साधना पर पानी फेर देना था बुढ़ापे वे उन साधनों का महत्म ही क्या जिस त्याग कलपना के बल पर वह इस्त्रियों के सामने सिर उठा कर चलती थी उस पर इतना कठोरा घात इनी लड़कों के पीछे उसने अपनी जवानी धूल में मिला दी उसके आदमी को मरे आज पात साल हुए तब उसकी चड़ती जवानी थी तीन बच्चे भगवान ने उसके गले मट दिये नहीं अभी वे कहीं दिन की थी चाहती तो आज वह भी होट लाल किये पाव में महावर लगाए अनवट बिच्चुए पहने मटकती फिरती यह सब कुछ उसने इन लड़कों के कारण त्याग दिये और आज मोहन उसे बुढिया कहता है रुपिया उसके सामने खरी कर दी जाये तो चुहिया सी लगे फिर भी वह जवान है और बुटी बुढिया है बोली हाँ और क्या मेरे लिए तो अब फटे चितरे पहनने के दिन है जब तेरा बाप मरा तो मैं रुपिया से ही दो-चार साल की बड़ी थी उस वक्त कोई घर कर लेती तो तुम लोगों का कही पता न लगता गली-गली भीक मांगते फिरते लेकिन मैं कहे देती हूँ अगर तु फिर उससे बोला तो या तो तु ही घर में रहेगा या मैं ही रहूंगी मोहन ने डरते-डरते कहा मैं उसे बात दे चुका हूँ अम्मा कैसी बात सगाई की अगर रुपया मेरे घर में आई तो जारू मार-मार का निकाल दूँगी यह सब उसकी मा की माया है वह कुटनी मेरे लड़के को मुझसे छीन लेती है रांड से इतना भी नहीं देखा गया चाहती है कि उसे सौत बना कर छाती पर बठा दे मोहन ने व्यथित कंड से का अम्मा इश्वर के लिए चुप रहो क्यूं अपना पानी आप खो रही हो मैंने तो समझा था चार दिन में मैंना अपने घर चली जाएगी तुम अकेली पर जाओगी इसलिए उसे लाने की बात सोच रहा था अगर तुम्हें बुरा लगता है तो जाने दो तु आज से यहीं आंगर में सोया कर और गाये भैसे बाहर पर रहेंगी परी रहने दे कोई डाका नहीं परा जाता मुझ पर तुझे इतना संदे है हाँ तो मैं यहाँ न सोऊंगा तो निकल जा मेरे घर से हाँ तेरी यही एक शाय है तो निकल जाओंगा मैना ने भोजन पकाया मुझे भूख नहीं है बूटी उसे मनाने ना आई मुखन का युवक खिरदय माता के इस कठोर शासन को किसी तरह स्विकार नहीं कर सकता था उसका घर है ले ले अपने लेवा कोई दूसरा ठिकार न ढून निकालेगा रुपिया ने उसके रुखे जीवन में एक स्निक्ददा भर दी थी जब वह एक अव्यक्त कामना से चंचल हो रहा था जीवन में कुछ सुना सुना लगता था रुपिया ने नव वसंत की भाती आकर उसे पल्लवित कर दिया मुहन को जीवन में एक मीठा स्वाद मिलने लगा कोई काम करता होता पर ध्यान रुपिया की ओर लगा रहता सोचता उसे क्या दे दे कि वह प्रसन हो जाए दोनों में कैसी कैसी बाते हुई थी मुहन ने कहा था रुपा तुम इतनी सुन्दर हो तुम्हेरे सौ ग्राहक निकलाएंगे मेरे घर में तुम्हारे लिए क्या रखा है इस पर रुपिया ने जो जवाब दिया था वह तो संगीत की तरह अब भी उसके प्रानों में बसा हुआ था मैं तो तुम्हें चाहती हूँ मोहन अकेले तुमको परगने के चौधरी हो जाओ तब भी मोहनो मजूरी करने लगो तब भी मोहनो उसी रुपिया से आज वह जाकर कहे मुझे अब तुमसे कोई सरुकार नहीं है नहीं यह नहीं हो सकता उसे घर की परवा नहीं है वह रुपिया के साथ मा से अलग रहेगा इस जगह ना सही किसी दूसरे मुहले में सही इस वक्त भी रुपिया उसकी राह देख रही होगी कैसे अच्छे बीड़े लगाती है कहीं अम्मा सुन पावें कि यह रात को रुपिया के द्वार पर गया था तो प्रान ही देदें देदें प्रान अपने भाग तो नहीं बखानती की ऐसी देवी बहु मिली है नजाने क्यों रुपिया से इतना चिड़ती है वह जरा पान खा लेती है जरा सारी रंकर पहनती है बस यही तो चूरियों की जहनकार सुनाई दी रुपिया आ रही है हाँ वही है रुपिया उसके सिरहाने आकर बोली सो गए क्या मोहन घरी भर से तुम्हारी राह देख रही हूँ आये क्यों नहीं मोहन नीन का मकार किये हुए पढ़ा रहा रुपिया ने उसका सिरह लाकर फिरका क्या सोग है मोहन उन कोमल उंगलियों के सपर्ष में क्या सिध्धी थी कौन जाने मोहन की सारी आत्मा उनमत होटी उसके प्रान मानो बाहर निकल कर रुपिया के चर्णों में समर्पित हो जाने के लिए उच्छल पड़े देवी वर्दान के लिए सामने खरी है सारा विश्व जैसे नाच रहा है उसे मालूम हुआ जैसे उसका सरीर लुप्थ हो गया है केवल वह एक मधूर स्वर की भाती विश्व की गोद से चिप्टा हुआ उसके साथ निर्ति कर रहा है रुपिया ने फिर का अभी से सो गए क्या जी मोहन बोला हाँ जरा नीद आगी थी रुपा तुम इस वक्त क्या करने आई कहीं अम्मा देख लें तुम मुझे मारी डाले तुम आज आये क्यों नहीं आज अम्मा से लड़ाई हो गई क्या कहती थी कहती थी रुपिया से बोलेगा तो मैं परान दे दूँगी तुमने पूछा नहीं रुपिया से क्यों चिड़ती हो अब उनकी बात क्या कहू रुपा वा किसी का खाना पहनना नहीं देख सकती अब मुझे तुमसे दूर रहना पड़ेगा मेरा जी तो ना मानेगा ऐसी बात करोगी तो मैं तुम्हें लेकर भाग जाऊंगा तुम मेरे पास एक बार रोज आया करो बस और मैं कुछ नहीं चाहती और अम्मा जो बिगरेंगी तो मैं समझ गई तुम मुझे प्यार नहीं करते मेरा बस होता तो तुमको अपने प्रान में रख लेता इसी समय घर के किवार खटके रुपिया भाग गई मौहन दूसरे दिन सो कर उठा तो उसके हिर्दे में आनंद का सागर सा भरा हुआ था वह सोहन को बराबर डाटता रहता था सोहन आलसी था धर के काम धंदे में जी न लगाता था आज भी वह आंगर में बैठा अपनी धोती में साबुन लगा रहा था मौहन को देखते ही वह साबुन छिपा कर भाग जाने का अवसर खोजने लगा मौहन ने मुश्कुरा कर कहा धोती बहुत मैली हो गई है सोहन धोबी को क्यों नहीं देते सोहन को इन शब्दों में स्नेकी गंदाई धोबिन पैसे मांगती है तो पैसे अमा से क्यों नहीं मांग लेते अमा कौन पैसे दिये देती है तो मुझसे लेलो या कहा कर उसने एक इकन्नी उसकी ओर फेक दी सोहन प्रसन्न हो गया भाई और माता दोनों ही उसे धिकारते रहते थे बहुत दिनों बाद आज उसे स्ने की मधूरता का स्वाद मिला इकन्नी उठा ली और धोती को वही छोड़ कर गाय को खोल कर ले चला मोहन ने का रहने दो मैं इसे लिए जाता हूँ सोहन ने पगया भाई के देख कर फिर पूछा तुम्हाई ले चिलम रख जाऊं जीवन में आज पहली बार सोहन ने भाई के प्रती ऐसा सद्भाव प्रकट किया था इसमें क्या रहस्य था या मोहन की समझ में ना आया बोला आग हो तो रख लाओ मैंना सिर के बाल खोले आगन में बैठी घरोंदा बना रही थी मैंने पूछा क्या खेल रही थी मैंना मैंना टरी भी बोली कुछ तो नहीं तू तो बहुत अच्छे घरोंगे बनाती है जरा बना देखू तो मैंना का रुआसा चेहरा खिल उठा प्रेम के शब्द में कितना जादू है मूँ से निकलते ही जैसे सुगंद फैल गई जिसने सुना उनका हिर्दे खिल उठा जहां भै था वहां विश्वास चमक उठा जहां कटूता थी वहां अपना पंचलक पड़ा चारो और चेतनता दौर गई कहीं आलस नहीं कहीं खिंता नहीं मूहन का हिर्दे आज प्रेम से भरा हुआ है उसमें सुगंद का विकर्षन हो रहा है मैंना घरोंदा बनाने बैठ गई मूहन ने उसके उलचेवे बालों को सुलचाते वे का तेरी गुरिया का बया कब होगा मैंना ने उता दे कुछ मिठाई खाने को मिले मैंना का मन आकाश में उने लगा अब भाईया पानी मांगे तो वह लोटे को राख से खुब चमाचम करके पानी ले जाएगी अम्मा पैसे नहीं देती गुड़ा तो ठीक हो गया है ठीका कैसे भेजू कितने पैसे लेगी एक पैसे के बतासे लूंगी और एक पैसे का रंग जोरे तो रंगे जाएंगे की नहीं तो दो पैसे में तेरा काम चल जाएगा हाँ मुझे दो पैसे दे दो भाईया तो मेरी गुरिया का बया धूमधाम से हो जाए मोहन ने दो पैसे हाथ में लेकर मैना को दिखाया मैना लब की मोहन ने उपर हाथ उठाया मैना ने हाथ पकर कर नीचे खीचना शुरू किया मोहन ने उसे गोध में उठा लिया मैना ने पैसे ले लिया और नीचे उतर कर नाचने लगी फिर अपनी सहेलियों को विवा का नियोता देने के लिए भागी उसी वक्त बूटी गोबर का जहुआ लेकर आप पहुची मोहन को खरे देखकर कठोर सोर में बोली अभी तक मटल गस्ती ही हो रही है मैसे कब दो ही जाएंगी आज बूटी को मोहन ने विद्रो भरा जवाब नहीं दिया जैसे उसके मन में माधूर्य का कोई सोता सा खुल गया हो माता को गोबर का बोज लिये देखकर उसने जवा उसके सिर से उतार लिया बूटी ने कहा रहने दे रहने दे जाकर भैश दू मैं तो गोबर लिये जाती हूँ तो अम इतना भारी बोज क्यूं उठा लेती हो मुझे क्यूं नहीं बुला लेती माता कहिडे वादसले से गदगद हो उठा तो जा अपना काम देख मेरे पीछे क्यों परता है गोबर निकालने का काम मेरा है और दूद कौन दुएगा वह भी मैं करूँगा तू इतना बरा जोधा है कि सारे काम कर लेगा जितना कहता हूँ उतना कर लूँगा तो मैं क्या करूँगी तुम लड़कों से काम लो जो तुम्हारा धर्म है मेरी सुनता है कोई आज मोहन बाजार से दूद पहुँचा कर लौटा तो पान, कथा, सुपारी, एक छोटा सा पान दान और थोड़ी सी मिठाई लाया गुटी बिगर कर बोली आज पैसे कही फाल्तू मिल गए थे क्या इस तरह उराएगा तो कितने दिन निर्वा होगा मैंने तो एक पैसा भी नहीं उराया अम्मा पहले मैं समझता था तुम पान खाती ही नहीं तो अब मैं पान खाऊंगी हाँ, और क्या जिसके दो-दो जवान बेटे हो क्या वह इतना शौक भी न करे बूटी के सुखे कठोर हिर्दय में कहीं से कुछ हर्याली निकल आई एक नन्ही सी कोपल थी लेकिन उसके अंदर कितना जीवन, कितना रस था उसने मैना और सोहन को एक-एक मिठाई दे दी और मोहन को देने लगी मिठाई तो लड़कों के लिए लाया था अमा और तू तो बुढ़ा हो गया क्यों इन लड़कों के सामने तो बुढ़ा ही हो लेकिन मेरे सामने तो लड़का ही है न मोहन ने मिठाई ले ली मैना ने मिठाई पाते ही गप से मुह में डाल ली थी, वह केवल मिठाई का श्वाद जीव पर जोर कर कभी गायब हो चुकी थी, मोहन की मिठाई को ललचाई आँखों से देखने लगी, मोहन ने आधा लड़ू तोर कर मैना को दे दिया, एक मिठाई दोने में बची थी, बूटी ने उसे मोहन की मुह में डाल कर कहा, वह तुम्हारा हिस्सा है अम्मा, तुम्हें खाते देखकर मुझे जो आनन मिलता है उसमें मिठाई से कहीं ज़्यादा स्वाद है, उसने आधी मिठाई सोहन और आधी मोहन को दे दी, फिर पांदान खोल कर देखने लगी, आध जीवन में पहली बार उसे यह सो भाग्य प्राप्थ हुआ, धन्य भाग की पती के राज में जिस विभूती के लिए तरस्ती रही, वह लड़के के राज में मिली, पांदान में कई कुल्णियां हैं, और देखो दो छोटी-छोटी चिमनियां भी हैं, उपर कडा लगा हुआ है, जहां चाहो कथा भड़ा, सुपारी काटी, पान को भिगो कर तस्तरी में रखा, तब एक बीरा लगा कर खाया, उस बीरे के रस ने जैसे उसके वैधवे की कटुता को स्निक्ड कर दिया, मन की प्रसंता व्यवहार में उदारता बन जाती है, अब वह घर में बैठ नहीं सकती थी, उसका मन इतना गहरा नहीं कि इतनी बड़ी विभूती उसमें जाकर गुम हो जाए, एक पुराना आइना पड़ा हुआ था, उसने उसमें मुह देखा, वोटो पर लाली है, मुह लाल करने के लिए उसने पान थोड़ी खाया है, धनिया ने आकर कहा, काकी, तनिक रसी दे दो, मेर मेरी रसी तूट गई है, कल बूटी ने साफ कर दिया होता, मेरी रसी गाउं भर के लिए नहीं है, रसी तूट गई है तो बनवा लो, आज उसने धनिया को रसी निकाल कर प्रसन्न मुक्ष से दे दी, और सदभाव से पूछा, लड़के के दस्त बंध हुए की नहीं धनिय धनिया ने उदास मन से कहा, नहीं काकी, आज तो दिन भर दस्त आए, जाने दांत आ रहे हैं, पानी भर ले, तो चल चला देखूं, दांत ही है या कुछ और फसाद है, किसी के नजर वजर तो नहीं लगी, अब क्या जाने काकी, कौन जाने किसी की आँख फूटी हो, चंच काकर बुलाया, जट उसकी गोद में चला जाता है, ऐसा हसता है कि तुमसे क्या कहूं, कभी-कभी मा की नजर भी लग जाया करती है, ए नोज काकी, भला कोई अपने लड़के को नजर लगाएगा, यहीं तो तु नहीं समझती, नजर आप ही लग जाती है, धनिया पानी ले होगा, नहीं काकी, रुपिया आज आती है, घर का कुछ काम कर देती है, नहीं तो मेरी मरन ही हो जाती, भूटी को आश्चर हुआ, रुपिया को उसने केवल तितली समझ रखा था, रुपिया? हां काकी, बिचारी बड़ी सीधी है, जारू लगा देती है, चौका बरतन कर देती है, लड़के को सम्हालती है, गाढ़े समय कौन किसी की बात पूछता है काकी, उसे तो अपनी मिस्सी काजल से चुट्टी न मिलती होगी, वह तो अपनी-पनी रुची है काकी, मुझे तो इस मिस्सी काजल वाली नहीं जितना सहारा दिया, उतना किसी भक्तिन ने न बिचारे रात भर जागती रही मैंने कुछ दे दिया तो नहीं लिया हाँ, जब तक जीऊंगे उसका जस्क गाउंगी तो उसके गुण अभी नहीं जानती धनिया पान के लिए पैसे कहां से आते हैं किनारदार सारियां कहां से आती हैं मैं इन सब बातों को नहीं परतिका की फिर शौक सिंगार करने का किसका जीनी चाहता खाने पहनने की यही तो उमर है धनिया का घर आ गया आगन में रुपिया बच्चे को गोध में लिये थपक रही थी बच्चा सो रहा था धनिया ने बच्चे को खटोले पर सुला दिया बूटी ने बच्चे के सिर पर हाथ रखा पेट में धीरे धीरे उंगली गरा कर देखा नाभी पर हिंका लेप करने के कहा रुपिया बेनिया लाकर उसे ज़लने लगी बूटी ने कहा ला रुपिया मुझे दे दे मैं डुला दूँगी तो क्या छोटी हो जाओंगी तु दिन भर यहां काम धंदा करती है ठक गई होगी तुम इतनी भला मानस हो और यहां लोग कहते थे वह बिना गाली के बात नहीं करती मारे डरके तुमारे पास ना आई बूटी मुस्कुराई लोग जूट तो नहीं कहते मैं आखों की देखी मानू की कानों की सुनी आज भी रुपिया आखों में काजल लगाए पान खाए रंगी सारी पहने हुए थी किन्तु आज बूटी को मालूम हुआ इस फूल में केवल रंग नहीं है सुगंद भी है उसके मन में रुपिया से घ्रिना हो गई थी वह किसी दैवी मंतर से धुल सी गई कितनी शुशील लड़की है कितनी लजा धूर बोली कितनी मीठी है आज कल की लड़कियां अपने बच्चों की तो परवा नहीं करती दूसरों के लिए कौन मरता है सारी रात धनिया के लड़के को लिये जागती रही मोहन ने कल की बात इससे कह तो दी होगी दूसरी लड़की होती तो मेरी और से मौ फेर लेती मुझे जलाती मुझे से एटती इसी तो जैसे कुछ मालूम ही न हो हो सकता है कि मोहन ने इससे कुछ कहा ही न हो हाँ यही बात है आज रुपिया बूटी को बड़ी सुन्दर लगी ठीक तो है अभी शौक सिंगार ना करेगी तो कब करेगी शौक सिंगार इसलिए बुरा लगता है कि ऐसे आदमी अपने भोग विलास में मस्त रहते हैं किसी के घर में आग लग जाए उससे मतलब ने उनका काम तो खाली दूसरों को रिजहाना है जैसे अपने रूप की दुकान सजाए राच चलतों को बलाते हो कि जरा इस दुकान की सेर भी करते जाए ऐसे उपकारी प्रानियों का स्रिंगार बुरा नहीं लगता नहीं बलकि और अच्छा लगता है इससे मालूम होता है कि इसका रूप जितना सुन्दर है उतना ही मन भी सुन्दर है फिर कौन नहीं चाहता कि लोग उनके रूप का बखान करें किसे दूसरों की आँखों में छुप जाने की लालसा नहीं होती बूटी का यावन कब का विदा हो चुका फिर भी यह लालसा उसे बनी भी है कोई उसे रस भरी आँखों से देख लेता है तो उसका मन कितना प्रसन्न हो जाता है जमीन पर पाव नहीं परते फिर रूपा तो भी जवान है उस दिन से रूपा प्रायह दो एक बार नित्य बूटी के घर आती बूटी ने मोहन से आग्रह करके उसके लिए अच्छी सी सारी मंगवा दी अगर रूपा कभी बिना काजल लगाई या बेरंगी सारी पहने आ जाती तो बूटी कहती बहु बेटियों को या जोग्या वेस अच्छा नहीं लगता या वेस तो हम जैसी बूढ़ियों के लिए है रूपा ने एक दिन कहा तुम बूढ़ी काहे को हो गई अम्मा लोगों को इशारा मिल जाए तो भौणों की तरह तुम्हारे द्वार पर धर ना दे देगे बूटी ने मीठे तिरसकार से का चल मैं तेरी अम्मा की सौत बन कर जाऊंगी अम्मा तो बूढ़ी हो गई तो क्या तेरे दादा भी जवान बैठे हैं हाँ ऐसा बड़ी अच्छी मिठी है उनकी बूटी ने उसकी और रस बरी आँखों से देख कर पूछा अच्छा बता मोहन से तेरा ब्याह करा दू रूपा लजा गई मुख पर गुलाब की आभा दोर गई आज मोहन दूद बेज कर लोटा तो बूटी ने कहा कुछ रूपा पैसे जुटा मैं रूपा से तेरी बातचित कर रही हूँ धन्यवाद